हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आपका स्वागत है Volcano IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। आज हम बात करेंगे चैप्टर टू के अंदर में राष्ट्रकूट एम्पायर के बारे में। हमने चैप्टर टू स्टार्ट किया था, satish chandra बुक है जो हमारे मध्यकालीन भारत मेडिवल इंडिया के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। उसी का जो चैप्टर टू है उसका एक पार्ट है। हम तीन डायनेस्टी हैं, त्रिकोणीय संघर्ष के बारे में रीड कर रहे हैं हम। तो इन्हीं त्रिकोणीय संघर्ष के समय में जैसे पाल एम्पायर के बारे में, जो पाल डायनेस्टी ही जो ईस्टर्न इंडिया से, जो पूर्वी भारत से बिलोंग किया करती थी, उसके बारे में हमने रीड किया कि कैसे गोपाल आते हैं, धर्मपाल, देवपाल, जो वहाँ के जो किंग्स होते हैं उनके बारे में हमने रीड किया। इसके अलावा हमने रीड किया फ्रेंड्स प्रतिहार डायनेस्टी के बारे में। भोजा हैं, भोजा के बाद में उनके जो बेटे आते हैं, फिर उनकी ग्रैंडसन आएंगे, कैसे जो कन्नौज के ऊपर उनका डोमिनेशन होता है, आदिवरा के रूप में उनको जाना जाता है, और उनके एक पोइट हुआ करते हैं जिनको बोला करते हैं राजशेखरा। तो उन सब के बारे में हमने अभी तक चैप्टर्स में रीड किया है। आज जिस डायनेस्टी के बारे में हम रीड करेंगे इसमें, उसके बारे में रीड, वो डेक्कन की डायनेस्टी है। डेक्कन की डायनेस्टी को बोलते हैं राष्ट्रकूट डायनेस्टी, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रकूट डायनेस्टी के द्वारा एक इंपॉर्टेंट चीज़ हमको जानने को मिलेगी। यहाँ पे हमने प्रतिहार के बारे में रीड किया, यहाँ पे हमने पाल के बारे में रीड किया, और यहाँ पे जो राष्ट्रकूट रहेंगे जो सदर्न इंडिया के अंदर। अगर हम बात करें राष्ट्रकूट डायनेस्टी की, राष्ट्रकूट डायनेस्टी के बारे में फ्रेंड्स हमको जानने को मिलेगा कि Rashtrakuta dynasty very important dynasty है। राष्ट्रकूट डायनेस्टी के जो किंग्स हैं उनके द्वारा नॉर्दर्न इंडिया में जो कन्नौज के ऊपर अटैक किया जाएगा। इसके अलावा मैक्सिमम हमको देखने को मिलेगा जो राष्ट्रकूट डायनेस्टी के जो किंग्स हैं वो यहाँ से जो अटैक करने के बाद में, बैटल को जीतने के बाद में यहाँ से चले जाएंगे। बेसिकली उनका कभी भी इस्टेब्लिश अपना जो एम्पायर है उसको गंगा के एरिया में इस्टेब्लिश करने का कोई मूड नहीं हुआ करता था उस समय उन लोगों का। वो अपना जो मान्यखेट के अंदर रूल किया करते थे मान्यखेट से। तो यहाँ पर अगर हम राष्ट्रकूट एम्पायर के जो लोकेशन के बारे में देखें तो फ्रेंड्स आप देखिए ये जो मैक्सिमम जो मालवा का रीजन है, गुजरात एंड मालवा का जो रीजन है, वहाँ तक इन्होंने अपना जो एम्पायर है उसको एक्सटेंड करने की कोशिश की। मेन इनकी जो कैपिटल थी वो मान्यखेट थी। इसके अलावा फ्रेंड्स हम देखें मान्य जो राष्ट्रकूटा जो डायनेस्टी थी, इसके जो रूलर्स हुआ करते थे ये पहले सामंत हुआ करते थे चालुक्य डायनेस्टी के। बट हमने देखा है जैसे जैसे जब इंडिया में जो ज़्यादा डायनेस्टी जब इंक्रीज होती हैं प्री गुप्ता एंड पोस्ट गुप्ता के समय में, कि जब जब जो कमज़ोर एडमिनिस्ट्रेशन होता है सेंट्रलाइजेशन, तो ये जो इंडिपेंडेंट जो किंगडम्स होते हैं ये अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देंगे, ये अपने आप को आज़ाद बना लेंगे। जो भी फेडरेशन था, जो भी कनेक्शन होता है एक मेन जो हायर डायनेस्टी होती है उसके साथ में, तो अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर लेंगे। और इंडिपेंडेंट डिक्लेयर करने के साथ में ही फ्रेंड्स ये अपने आप का एम्पायर है उसको एक्सटेंड करने की कोशिश करेंगे, उसको अच्छे से इस्टेब्लिश करने की कोशिश करेंगे। तो राष्ट्रकूट डायनेस्टी के द्वारा इसी तरीके से मान्यखेट के अंदर अपने आप को इंडिपेंडेंट कर लिया जाता है। इनके जो फाउंडर हैं दंती दुर्गा के द्वारा, दंती दुर्गा काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इस डायनेस्टी के फाउंडेशन में। अगर हम बात करें जो मान्यखेट है वो प्रेजेंट डे जो सोलापुर का जो रीजन है, सोलापुर काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेस है फ्रेंड्स महाराष्ट्र के अंदर में। तो जो सोलापुर का जो रीजन है, जो टू थ्री जो स्टेट्स हैं जिनके साथ में अपनी बॉर्डर भी शेयर करता है सोलापुर, इसकी वजह से वहाँ पे मल्टी लिंग्विस्टिक जो पीपल्स हैं वो मिलते हैं, जिनको काफ़ी जो लैंग्वेज हैं वो बोल सकते हैं, तमिल, तेलुगु, इस टाइप से कन्नड़ा जो बोल सकते हैं, मराठी भी। तो ये, ये हमको यहाँ पे देखने को मिलेगा। सोलापुर के अंदर बेसिकली इन्होंने अपना जो किंगडम है उसको इस्टेब्लिश करते हैं राष्ट्रकूट डायनेस्टी के जो लोग हैं। तो हमने देखा कि कैसे जो पाला हैं, प्रतिहारा हैं, वो नॉर्दर्न इंडिया और सदर्न इंडिया, ईस्टर्न इंडिया के अंदर रूल करते हैं। ऐसे ही डेक्कन के अंदर जो रूल करती है जो डायनेस्टी है उसको बोलते हैं राष्ट्रकूट डायनेस्टी। और एक रिमार्केबल डायनेस्टी है फ्रेंड्स, वो प्रोड्यूस करती है long period of warriors and able administrators. ऐसे ऐसे एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं जिन्होंने इतने अच्छे अच्छे जो बिल्डिंग्स को कंस्ट्रक्ट किया, इतने टॉलरेंट होते हैं कि मुस्लिम पीपल्स को अलाउ करते हैं अपनी जो डोमिनेटेड एरिया है उसके अंदर में कि आप यहाँ पे सेटल होइए। ना केवल सेटल होइए, आप अपने धर्म का प्रचार भी करो। वहाँ पे हमको बड़ी बड़ी मॉस्क्यूज मिलती हैं, बड़ी बड़ी जो मस्जिद हैं वो मिलती हैं। जो कोस्टल एरिया था राष्ट्रकूट डायनेस्टी का, ये शो करता है फ्रेंड्स कि राष्ट्रकूट डायनेस्टी है वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट या direct access to the sea. जैसे हमने देखा जो प्रतिहार डायनेस्टी थी वो डायरेक्ट एक्सेस नहीं कर पाती थी सी को, ये अलमसूदी ने लिखा था अपनी जो ट्रैवल लोग है, जो अपनी किताब है उसके अंदर में इनके बारे में लिखा था। तो राष्ट्रकूट डायनेस्टी के बारे में देखते हैं फ्रेंड्स कि जो दंती दुर्गा हैं, दंती दुर्गा के द्वारा इस डायनेस्टी को इस्टेब्लिश किया जाता है और इसकी जो कैपिटल है वो फिक्स की जाती है मान्यखेट, जो प्रेजेंट समय में जो सोलापुर का जो रीजन है वहाँ पे है। राष्ट्रकूट डायनेस्टी की अगर बात करें तो डोमिनेट करती है एंटायर नदर्न महाराष्ट्र के एरिया को भी। इसके अलावा ये कंटिन्यू जो प्रतिहार डायनेस्टी है वहाँ से उन लोगों से भी इंगेज होती रहती है। पाल जो डायनेस्टी है उनसे तो जब वो कन्नौज के ऊपर अटैक करते हैं उसी समय में इनका जो इंटरेक्शन होता है, उसी समय में इनकी एक लड़ाई होती है। जो पाल डायनेस्टी के बारे में बात करें तो ये कंटिन्यू इंगेज करेंगे यहाँ पे प्रतिहार डायनेस्टी के साथ में मालवा के रीजन के लिए, गुजरात के रीजन के लिए। बट इनको बेसिकली अगर हम बात करें इनकी बहुत सारी जो रेड्स हैं ये कंडक्ट करते हैं डिड, बट इनकी जो रेड्स हैं वो कंडक्ट करते हैं वो कभी भी रिजल्ट में नहीं बदल पाती, परिणाम नहीं बदल पाती है कि इनका जो एम्पायर है उसको एक्सटेंड करे ये गंगा वैली तक, जो हमारा नॉर्दर्न प्लेन्स है प्रेजेंट समय में जो नॉर्दर्न प्लेन का जो एरिया है वहाँ तक इनके एम्पायर को एक्सटेंड करे, ऐसा को, कोई रिजल्ट नहीं मिल पाता है। ये जो बहुत सारी जो रेड्स हैं, जो बहुत सारे जो अटैक किए जाते हैं राष्ट्रकूट डायनेस्टी के द्वारा नॉर्दर्न इंडिया के अंदर। राष्ट्रकूट डायनेस्टी वहाँ पे अगर हम सदर्न इंडिया के जो अगर कुछ डायनेस्टीज़ की बात करें, कुछ किंगडम्स की अगर हम बात करें तो वहाँ पे जो ईस्टर्न चालुक्य हैं, जिनको वेंगी के चालुक्य भी बोला जाता है, जो प्रेजेंटली हमारा आंध्र प्रदेश का जो रीजन है वहाँ पे लोकेटेड है वेंगी। इसके अलावा पल्लवाज हैं, कांची के जो पल्लवाज थे, पांड्याज थे जो मदुरई के। इसके अलावा फ्रेंड्स हमको जानकर मिले, एक जानकारी मिलेगी कि लेटर फेज में ये लोग जो चोला एम्पायर वहाँ पे डेवलप हो जाता है, परंतका जो उनके किंग होते हैं उनके साथ में भी इनकी एक बैटल होती है और उसके अंदर ये जीत जाते हैं उनको वहाँ पे। तो तंजोर से रूल किया करते थे जो चोला डायनेस्टी थी। तो Rashtrakuta dynasty के जो रूलर्स थे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रूलर्स हैं, जिसमें गोविंद थर्ड एक रूलर हैं, अमोघ वर्ष एक रूलर हैं। और अगर हम बात करें कि जैसे ही इन्होंने ये अपना एक्सपीडिशन जो अपना एक रेड किया करते थे नदर्न इंडिया में, तो नागभट्टा ऑफ कन्नौज से ये रेड करने के बाद में ये वापस चले जाते हैं, अनेक्स करने के बाद मालवा को, इसके बाद में ये साउथ इंडिया की तरफ चले जाते हैं। ये हमको अभी तक जब हमने पाल डायनेस्टी के बारे में रीड किया था जब भी हमको ये जानकारी मिलती है कि जैसे ही अटैक करेंगे नदर्न इंडिया के अंदर में, अटैक के बाद में वहाँ इस एरिया को जीत लेंगे, जीतने के बाद में ये वहाँ से वापस चले जाएंगे। तो बेसिकली कभी भी अपना एम्पायर को, इनका जो मेन एम था एम्पायर को इस्टेब्लिश करने का नहीं था नदर्न इंडिया के अंदर में। जैसे प्रतिहार डायनेस्टी की बात करें, प्रतिहार साउथ वेस्ट राजस्थान और गुजरात के रीजन से आती है ओरिजिनली, बट इनका जो मेन एम था वो था कन्नौज के ऊपर में इनको अपना पावर है उसको इस्टेब्लिश करना है। इन्होंने वन सेंचुरी तक रूल भी किया है वहाँ पे जो कन्नौज है वहाँ पे। तो फ्रेंड्स ये बेसिकली शो करता है कि इनका कभी भी मेन एम नहीं था, यहाँ पे अटैक करते थे और वापस में टर्न हो जाते थे साउथ के लिए। इसके अलावा जो गोविंद थर्ड के जो इंस्क्रिप्शन है वो हमको बताता है कि केरल, केरल, पांड्या, चोला, चेरा, जो भी ये जो लोग हुआ करते थे, जो ये किंगडम्स हुआ करते थे, even the Ganga of the Karnataka, Karnataka के अंदर एक डायनेस्टी है गंगा डायनेस्टी, तो उसकी भी ये रूलर हुआ करते थे। वो सभी लोग इनसे टेरिफाइड किया था इन्होंने, सभी लोग इनसे बेसिकली ड्रा करते थे। आपने देखा होगा जो इंस्क्रिप्शन है वो हार्ड सरफेस के ऊपर लिखा जाता है और उसके अंदर मैक्सिमम जो किंग किंग्स हैं उनकी जो प्रेज किया जाता है किंग्स का वहाँ पे। अगर हम बात करें इसके अलावा इन्होंने लंका के ऊपर जो श्रीलंका का जो एरिया है वहाँ भी उनके किंग्स को कैप्चर किया था, वहाँ से दो एक स्टैचू लेके आ गए थे, स्टैचू को इंस्टॉल कर दिया था अपने जो मान्यखेट के अंदर में पिलर ऑफ विक्ट्री के रूप में। तो ये बेसिकली शो करता है कि Rashtrakuta dynasty है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट डायनेस्टी थी, काफ़ी पराक्रमी राजा हुआ करते थे। राजा यहाँ पे अटैक ही नहीं करते थे, वहाँ इस एरिया को जीत लिया करते थे, जीतने के बाद में वापस अपने किंगडम की तरफ चले जाते थे, फिर वापस आते थे, फिर जीत के चले जाते थे, फिर वापस अपने जो कैपिटल है मान्यखेट उसकी तरफ चले जाते थे। इसी तरह हमको देखने को मिलेगा कि इनके अंदर एक काफ़ी इंपॉर्टेंट एक किंग आते हैं अमोघ वर्ष। अमोघ वर्ष वो इम्पोर्टेंट किंग्स होते हैं जो बेसिकली रूल अपना रूल है जो काफ़ी ईयर्स तक करते हैं, सिक्सटी एट ईयर तक अपना रूल करते हैं। इसके अलावा ये काफ़ी टॉलरेंट थे हर रिलीजन को एक्सेप्ट करने में, लिटरेचर को भी काफ़ी थे। इनके द्वारा एक किताब भी लिखी गई है फ्रेंड्स, अगर आपको जानकारी हो। अमोघ वर्ष ने कवि राजमार्ग की रचना की है। इन्होंने कन्नड़ा के ऊपर में जो कन्नड़ा जो लैंग्वेज है उनके ऊपर में इन्होंने अगर बात करें तो बुक लिखी है, पोएटिक बुक लिखी है। इन्होंने मान्यखेट को रीडेवलप किया था, दोबारा से इस्टेब्लिश किया था मान्यखेट को। और उसी टाइम में जो अल मसूदी हैं वो विजिट करते हैं इंडिया में, वो बताते हैं कि राष्ट्रकूट किंग जब बलहारा हैं या वल्लभ राज हैं वो ग्रेटेस्ट किंग हैं इंडिया के उस समय में, और वो अपने ऑल ओवर इंडिया के जितने भी रूलर्स थे उनके रूल को एक्सेप्ट करते हैं। वो बोलते हैं कि तुम ही हमारे माई और बाप हो, हम आपका जो रूल है वो शासन है वो आपका एक्सेप्ट करते हैं। इसके अलावा बताया गया है कि जो कृष्णा थर्ड हैं, जो ब्रिलियंट रूलर्स के लास्ट किंग होते हैं, ये चोला एम्पायर जो कन्नौज का जो चोला एम्पायर था उनके ऊपर भी अटैक करते हैं और परंतका जो उनके किंग होते हैं उनको ये डिफीट कर देते हैं। जो परंतका हैं उनको डिफीट करते हैं, northern part of Chola empire को अनेक्स कर लेते हैं। इसके अलावा इन्होंने रामेश्वरम के अंदर भी एक पिलर जो कंस्ट्रक्ट किया था, पिलर ऑफ विक्ट्री बोलते हैं इनको। रामेश्वरम जो सदर्न इंडिया के अंदर है फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेस है रिलीजियस पर्पज़ की वजह से, आपको पता होना चाहिए रामेश्वरम क्या है, वो किसने बनाया है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। पर जैसे ही फ्रेंड्स अगर बात करें कृष्णा थर्ड की डेथ होती है, उसके बाद में मान्य खेत को सैक कर लिया जाता है और राष्ट्रकूटा एम्पायर का एक एंड हो जाता है। एक स्वर्णिम इतिहास जो हमारे किंगडम्स का, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स का था, वो इतिहास एंड होता है। अगर हम राष्ट्रकूट एम्पायर की बात करें, इसके रूलर्स की बात करें, तो काफ़ी टॉलरेंट थे फ्रेंड्स। ना सिर्फ अपना धर्म को मानते थे, दूसरे धर्म के जो जो आइडियाज़ हैं, जो फिलोसफीज हैं, उन सभी को एक्सेप्ट किया था। टॉलरेंट थे ये लोग, काफ़ी टॉलरेंट थे। जैसे हमने देखा कि जो प्रतिहार डायनेस्टी के जो रूलर्स हैं वो कंटिन्यू रेजिस्ट करेंगे, जो मुस्लिम्स हैं उनको, जो इस्लाम के जो लोग थे उनको रेजिस्ट करेंगे। तो हम देखते हैं कि राष्ट्रकूट जो डायनेस्टी के लोग हैं वो काफ़ी टॉलरेंट हैं, काफ़ी ज़्यादा सहनशील हैं, सहिष्णुता इनमें काफ़ी सही थी। पैट्रोनाइज करते हैं, शिव भगवान शिव की पूजा करते थे, वैष्णव भगवान भगवान विष्णु के जितने भी रूप हैं उनकी पूजा किया करते थे। अगर हम बात करें जो जैन धर्म है उसको भी माना करते थे। इसके अंदर आपको जानकारी, एक जानकारी मिलेगी, जो हमारा जो एलोरा के अंदर जो केव नंबर 16 है, वहाँ पे जो कैलाश मंदिर है, उस कैलाश मंदिर को जो भगवान शिव का जो उस एक सिंगल रॉक रॉक के ऊपर बना हुआ है, एक ही रॉक का वो मंदिर है, मोनोलिथिक जो टेम्पल है, उसको राष्ट्रकूटा किंग्स के द्वारा कंस्ट्रक्ट किया गया था। फ्रेंड्स आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताना इस राष्ट्रकूटा किंग का क्या नाम था जिन्होंने इस जो टेम्पल है एलोरा का जो कैलाश मंदिर है केव नंबर 16 के अंदर में, उसको किसने कंस्ट्रक्ट किया था, कौन सा किंग था यहाँ पे राष्ट्रकूटा डायनेस्टी थी। इसके अलावा हमको अमोघ वर्ष के बारे में जानकारी मिलेगी। वो खुद जो जैन हैं, जैनिज्म को फॉलो करते हैं। इसके अलावा वो पैटर्नाइज करते हैं सारे जो फेथ हैं उनको, जो भी फेथ के थ्रू उनको अगर दान दक्षिणा कुछ भी देने का अगर समय मिलता था तो सभी लोगों को दिया करते थे, कोई भेदभाव नहीं था अमोघ वर्ष के द्वारा। अमोघ वर्ष वही हैं जिन्होंने कन्नड़ा की पोइटिक बुक भी लिखी है, कन्नड़ के अंदर पोइटिक बुक लिखी है। इसके अलावा अमोघ वर्ष जो कविराज मार्ग की रचना की है, तो अमोघ वर्ष जो 68 ईयर तक रूल करते हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, हमको पता होना चाहिए कि वो पराक्रमी राजा कौन था किसी डायनेस्टी का, उसके बारे में तो हमको पता ही होना चाहिए। जैसे हम विजयनगर की बात करते हैं तो कृष्णदेव राय का ना जो नाम है वो हमारे याद आता है कि जो कृष्णदेव राय हैं वो विजयनगर के अंदर सबसे पराक्रमी राजा होते हैं, जो लिटरेचर को प्रमोट करते हैं। ये इसी तरीके से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं फ्रेंड्स। जैसे हमने देखा था कि जो पाल डायनेस्टी के बारे में पूछा था कि वो लर्निंग सेंटर के रूप में उभरते हैं, तो बुद्धिज्म के स्प्रेड के लिए क्या क्या काम किए थे जो पाल डायनेस्टी ने। इसी तरीके से क्वेश्चन आ जाएगा कि एक बार जो कभी हम बात करें कृष्णदेव राय के ऊपर भी एक क्वेश्चन आया था टू थाउजेंड नाइनटीन या ट्वेंटी के अंदर में, वहाँ पूछ लिया गया था कृष्णदेव राय हैं जिन्होंने काफ़ी अच्छा टू थाउजेंड एटीन में आया था फ्रेंड्स जो कृष्णदेव राय के ऊपर क्वेश्चन, तो उनके जो एक्टिविटीज़ हैं उनके ऊपर क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, तो आपको पता होना चाहिए जो पराक्रमी राजा होते हैं किसी भी डायनेस्टी के, जहाँ यहाँ हमको देखने को मिलता है जो अमोघ वर्ष है उन्होंने काफ़ी इंपॉर्टेंट काम किया है। इसके अलावा जो राष्ट्रकूट डायनेस्टी हमने देखा था कि काफ़ी टॉलरेंट है, तो ये मुस्लिम पीपल्स को अलाउ करेंगे कि आप सेटल हो, परमिट करेंगे इनको कि आप इस्लाम को प्रीच करो, अपना जो डोमिनेशन इनका जो डोमिनेटेड एरिया है जो सदर्न इंडिया का, वहाँ इस्लाम को आप प्रीच कीजिए। इसके साथ ही हमको देखने को मिलेगा जो विलेज हेडमैन्स हैं, जो विलेज हेडमैन्स हैं मुस्लिम मुस्लिम जो कम्युनिटी है उसके, वो वहाँ पे होते हैं। कोस्टल टाउन्स में बड़ी बड़ी मॉस्क्यू बन जाती हैं और वहाँ पे उनकी प्रेयर होती है, तो कोस्टल एरियाज़ के अंदर जो मुस्लिम्स हैं वो सेटल डाउन हो जाते हैं। इनकी टॉलरेंट पॉलिसी की वजह से इनका जो फॉरेन ट्रेड है, जो बाहर से विदेश से जो इनका जो व्यापार हुआ करता था, जो ट्रेड हुआ करता था, उसको ये काफ़ी बढ़ावा देते हैं। इसके अलावा ग्रेट पैट्रन ऑफ आर्ट होते हैं, लेटर्स की अगर बात करें जो पोएटिक या जो लिखने वाले जो लोग हैं उनको प्रमोट किया करते थे। इनके कोर्ट के अंदर में अगर पोइट्स की बात करें, संस्कृत के पोइट भी थे, प्रकृत के पोइट भी थे, अपार भ्रमसा के पोइट भी थे। ऐसा बताया जाता है अपार भ्रमसा के जो ग्रेट पोइट है स्वयंभू और उनका जो बेटा है वो इन्हीं की जो डायनेस्टी है, जो Rashtrakuta dynasty है, इनका जो कोर्ट हुआ करता था उस कोर्ट के अंदर रहा करते थे। तो फ्रेंड्स ये हमने राष्ट्रकूट डायनेस्टी के बारे में देखा कि राष्ट्रकूट डायनेस्टी को जो इस्टेब्लिश किया, दंती दुर्गा उनके बारे में देखा, कैसे जब चालुक्य एम्पायर जब डिक्लाइन होने लगता है, अपने डिक्लाइनिंग फेज में होता है, तो अपने आप को ये इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देते हैं। फिर हमने देखा कि मान्य अगर हम बात करें कि इनकी जो कैपिटल है मान्यखेट, उसको रीडेवलप किया जाता है। अमोघ वर्षा के बारे में हमने देखा काफ़ी टॉलरेंट थे, लिटरेचर में भी लिखते थे, तो ये भी हमने देखा। इसके अलावा फ्रेंड्स हम देखते हैं कि जो टेम्पल है कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन किया गया इस डायनेस्टी के द्वारा, तो एक एरिया है कर्नाटका के अंदर पट्टादाकल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। यूनेस्को हेरिटेज साइट भी है, तो इसके बारे में ये जो बेसिकली जो कंस्ट्रक्ट किया गया है ये जो Rashtrakuta dynasty के द्वारा किया गया है फ्रेंड्स, ये पता होना चाहिए आपको, यूनेस्को हेरिटेज साइट है ये, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये जो रिलेटेड है राष्ट्रकूट डायनेस्टी के साथ में। और इसके अलावा फ्रेंड्स हम जो नेक्स्ट लेक्चर लेके आएंगे इसके बाद में, उस नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम रीड करेंगे कि इन तीनों डायनेस्टीज़ का जो सोशल लाइफ कैसी थी, एडमिनिस्ट्रेटिव लाइफ कैसी थी, उन सब के बारे में हम कम्प्लीटली ओवरव्यू लेंगे तीनों डायनेस्टीज़ के बारे में। तो आप इस वीडियो को देखिए, अगर आपको ये वीडियो सही लगता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और आप शेयर कीजिए फ्रेंड्स, और अपनी जो प्रिपरेशन है उसमें कंटिन्यू हार्डवर्क करते रहिए फ्रेंड्स। हमको 2023 में काफ़ी अच्छे जो मार्क्स हैं वो स्कोर करने हैं, प्रीलिम्स में भी मेंस में भी, हमको होलिस्टिक वे में प्रिपरेशन रखनी है। तो friends thank you, thank you very much.